नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. चलिए बढ़ते हैं आज दोपहर तक की बिहार सहित पूरे देश की प्रमुख खबरों की ओर। भारत में कोरोना संक्रमण की संख्या लगभग चौबीस लाख इकसठ हजार को पार। 14 अगस्त सुबह 8 बजे की रिपोर्ट के अनुसार पूरे भारत में पिछले 24 घंटे में चौंसठ हजार पाँच सौ तिरपन नए संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ ही देश भर में कोरोना संक्रमण की संख्या चौबीस लाख इकसठ हजार एक सौ नब्बे पर पहुंच गई है। हालांकि सत्रह लाख इक्यावन हजार पाँच सौ पचपन मरीज ठीक होकर घर लौट चुके हैं। वहीं अभी पूरे देश में छह लाख इकसठ हजार पाँच सौ पंचानवे कोरोना के एक्टिव केस मौजूद हैं। अब तक पूरे देश में अड़तालीस हजार चालीस लोगों ने कोरोना संक्रमण से जान गंवाई है। भारत में कोरोना संक्रमण से रिकवरी दर इकहत्तर प्रतिशत से ज्यादा हो चुकी है। अमेरिका ने सीनेट में चीन की आलोचना करते हुए भारत के पक्ष में पेश किया प्रस्ताव। दुनिया के सबसे शक्तिशाली द्वितीय सदन अमेरिकी सीनेट में दो सीनेटरों के समूह ने एक प्रस्ताव रखकर भारत के प्रति चीनी आक्रामकता की आलोचना की है। सीनेटर ने कहा कि वह चीन के खिलाफ खड़े होने और हिंद प्रशांत क्षेत्र की स्वतंत्रता बनाए रखने में भारत की प्रतिबद्धता की प्रशंसा करते हैं। हमेशा के मुकाबले अब यह ज्यादा जरूरी है कि हम अपने भारतीय साझेदारों का साथ दें, क्योंकि वे चीनी आक्रामकता के खिलाफ बचाव कर रहे हैं। इसके अलावा पेश प्रस्ताव में अप्रत्यक्ष रूप से भारत द्वारा चीनी ऐप्स को प्रतिबंधित किए जाने को भी सही ठहराया गया है। ध्वनि प्रदूषण फैलाने पर अब लग सकता है एक लाख तक का जुर्माना। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा ध्वनि प्रदूषण मानदंडों के उल्लंघन के लिए प्रस्तावित भारी जुर्माने को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी ने मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि 12 जून को केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी ने ध्वनि प्रदूषण मानदंडों के उल्लंघन के लिए भारी जुर्माना का प्रस्ताव रखा था। इसी संबंध में एनजीटी के अध्यक्ष आदर्श कुमार गोयल ने इसकी मंजूरी देते हुए कहा कि वह इस पर विचार कर रहे हैं कि डिफॉल्टरों के लिए सीपीसीबी द्वारा निर्धारित मुआवजा पैमाना पूरे भारत में लागू किया जा सकता है। बता दें कि सीपीसीबी के रिपोर्ट के अनुसार लाउड स्पीकर और सार्वजनिक पता प्रणाली के दुरुपयोग के लिए उपकरण जब्त करने के अलावा दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। एक हजार से अधिक केवीए की क्षमता के जनरेटर से शोर प्रदूषण से एक लाख तक का जुर्माना लगेगा और उपकरण सील हो जाएंगे। वहीं निर्माण स्थलों पर अनुमेय स्तर से ज्यादा शोर करने पर पचास हजार का जुर्माना और उपकरण जब्त किया जा सकता है। सीपीसीबी सभी राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों में नियम के अनुपालन के उद्देश्य के लिए उचित वैधानिक आदेश भी जारी कर सकता है। शिवसेना नेता संजय राउत का बयान, कहा सुशांत के सीबीआई को देना अवैध। शिवसेना नेता संजय राउत ने सुशांत सिंह राजपूत केस को सीबीआई को सौंपने को अवैध करार दिया है। पत्रकारों से बात करते हुए राउत ने कहा कि सुशांत के परिवार सहित सभी को कुछ समय के लिए शांत रहना चाहिए और मुंबई पुलिस को जांच समाप्त करने देना चाहिए। उन्होंने बिहार सरकार पर व्यंग कसते हुए कहा कि सीबीआई ही क्यों, मोसाद को भी ले आओ, हमारे पास छिपाने के लिए कुछ भी नहीं है। वहीं दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने भाई की मौत की निष्पक्ष जांच की मांग की है और लोगों से इसके पक्ष में खड़े होने का आग्रह किया है। श्वेता ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो में कहा कि हमें सीबीआई जांच के लिए एक साथ खड़े होने की जरूरत है, निष्पक्ष जांच की मांग करना उनका अधिकार है।
mangalpanday का tejashwiyadav पर पलटवार, कहा बहन डॉक्टर और भाई पूर्व स्वास्थ्य मंत्री, लेकिन तेजस्वी को समझ में नहीं आता। स्वास्थ्य मंत्री mangalpanday ने tejashwiyadav पर बिहार की जनता से झूठ बोलने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि उनके बड़े भाई स्वास्थ्य मंत्री रह चुके हैं एवं बड़ी बहन डॉक्टर हैं, वे उनसे कुछ सीखें और उसके बाद ही कोई बयानबाजी दें। आपको बता दें कि tejashwiyadav ने आरोप लगाया था कि बिहार सरकार कोरोना जांच के आंकड़ों से खेल रही है। उन्होंने कहा था कि बिहार में मात्र इकसठ सौ आरटीपीसीआर कोरोना जांच हुए हैं, अन्य सभी एंटीजन जांच हो रहे हैं। इस पर जवाब देते हुए स्वास्थ्य मंत्री mangalpanday ने कहा कि बिहार में प्रतिदिन इकसठ सौ आरटीपीसीआर से कोरोना जांच हो रहा है, ना कि केवल इकसठ सौ आरटीपीसीआर जांच हुए हैं, जबकि चौवालीस सौ ट्रू नेट मशीन से एवं शेष सैंपल की जांच रैपिड एंटीजन टेस्ट से की जा रही है, जो कि प्रतिदिन है। आपको बता दें कि आरटीपीसीआर टेस्ट को कोरोना के सबसे सही रिपोर्ट देने वाली जांच मानी जाती है। वहीं रैपिड एंटीजन टेस्ट में 15 से 20% गलत रिपोर्ट देने की बात कही जाती है। आईपीएल शुरू होने से पहले ट्रेनिंग के लिए आज चेन्नई पहुंचेंगी चेन्नई सुपर किंग्स। कोरोना महामारी के बीच आईपीएल 13 सीजन की शुरुआत 19 सितंबर से यूएई में होना है। यूएई रवाना होने से पहले franchise team Chennai Super Kings के खिलाड़ी एक सप्ताह की ट्रेनिंग लेने के लिए आज चेन्नई पहुंचेंगे। सीएसके के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का कोविड 19 टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है और वो इसमें निगेटिव पाए गए हैं। धोनी चार्टर्ड प्लेन से चेन्नई पहुंचेंगे। आपको बता दें कि सभी खिलाड़ियों को कोरोना के 3 टेस्ट से गुजरना होगा और अगर वे इसमें निगेटिव पाए गए तभी उन्हें 21 अगस्त को दुबई के लिए उड़ान भरने की इजाजत मिलेगी। मायावती ने बिहार चुनाव को लेकर उठाया सवाल, पूछा क्या केंद्र और राज्य सरकार नहीं कराना चाहती चुनाव। बसपा प्रमुख मायावती ने ट्वीट कर बिहार में कोरोना और बाढ़ के प्रकोप को विधानसभा चुनाव से जोड़ते हुए केंद्र सरकार और राज्य सरकार से सवाल किया है। उन्होंने लिखा कि बिहार में कोरोना महामारी और बाढ़ पीड़ित लाखों गरीब परिवार की सरकारी उपेक्षा व राहत अभाव आदि के कारण उनकी बदहाली के ऐसी अनदेखी राष्ट्रीय चर्चाओं में है। वहां लोग विधायक को बंधक बना रहे हैं, फिर भी सरकार उदासीन और गैर जिम्मेवार बनी हुई है, जो अति दुखद और अमानवीय है। वहीं दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा कि यह विचित्र है कि बिहार में हर स्तर पर ऐसी अनदेखी और सरकारी कुव्यवस्था व लोकहित की अनदेखी तब हो रही है जब वहां विधानसभा का आम चुनाव नजदीक है। इससे जनता के मन में यह प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि केंद्र और बिहार सरकार ने विधानसभा चुनाव समय पर नहीं कराने का निर्णय लिया है क्या। हालांकि आपको बता दें कि सत्ता पर बैठी जदयू ने हमेशा चुनाव समय पर होने की बात कही है, वहीं राजद चुनाव टालने की बात करते नजर आ रही है। कोर्ट की अवमानना के मामले में सीनियर वकील PRASHANTBHUSHAN दोषी करार। न्यायपालिका के प्रति कथित रूप से दो अपमानजनक ट्वीट करने को लेकर अधिवक्ता PRASHANTBHUSHAN के खिलाफ स्वतः शुरू की गई अवमानना कार्रवाई में आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए इस मामले में अधिवक्ता PRASHANTBHUSHAN को दोषी करार दिया है। आपको बता दें कि chief justice S A Bobde और लोकतंत्र को नष्ट करने से संबंधित दो ट्वीट को लेकर PRASHANTBHUSHAN को नोटिस भेजी गई थी। इन दोनों ही मामलों में उन्हें न्यायालय की अवमानना का दोषी करार दिया गया है। अब सजा पर सुनवाई 20 अगस्त को होगी। दोपहर तक की खबरों के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news। धन्यवाद।